गुड मॉर्निंग बच्चों, आपके अच्छे दिन की शुभकामनाओं के साथ आइए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। आज मैं आप लोगों को कल बताए गए वीडियो से रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। तो आइए पहला प्रश्न लेते हैं। एक लैंप से एक मिनट में 300 मिली एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, लैंप से गुजरने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी? पहले प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। सर्वप्रथम आप केयरफुली प्रश्न को पढ़िए, उसी प्रश्न में उसका आंसर कहीं ना कहीं छुपा होता है। तो मैथ्स और फिजिक्स के क्वेश्चन करने के लिए आप क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ें। इस प्रश्न में दिया गया है कि जो लैंप है उसमें 300 मिली एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, यानी कि आपके पास करंट दिया हुआ है। 300 मिली एम्पियर का अर्थ हुआ कि आप उसको सर्वप्रथम चेंज कीजिए एम्पियर में। तो एक मिली का अर्थ होता है ten to the power minus three, तो इसे चेंज कीजिए three hundred into ten to the power minus three ampere, और फिर उसे आप सॉल्व करेंगे तो दो ज़ीरो यहाँ पे हैं और तीन इसमें होंगे तो दो कैंसिल हो जाएँगे, यानी हमारे पास जो बचेगा वो बचेगा ये वाली value three into ten to the power minus one, और उसे हम लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट थ्री एम्पियर। इसके पश्चात क्वेश्चन में दिया गया है टाइम, जो कि एक मिनट दिया हुआ है। एक मिनट को भी आप चेंज कीजिए और ये इसकी वैल्यू हो जाएगी सिक्सटी सेकेंड। उसके पश्चात आपको पता है जो करंट की वैल्यू होती है वह एन ई अपॉन टी होती है। कल हमने सूत्र का जिक्र किया था। तो यहाँ पर एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, ई इलेक्ट्रॉन पर चार्ज की वैल्यू है और टी टाइम है। तो क्वेश्चन में आई दिया हुआ है, ई हमें ऑलरेडी पता होता है, टाइम दिया हुआ है, केवल एन ही नहीं दिया है। तो हम इजीली इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, हमें केवल एन की वैल्यू चाहिए। तो N E is equals to I T हो जाएगा। इस फॉर्मूले में वैल्यू रखने के बाद जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको वैल्यू प्राप्त होती है one point one two five into ten to the power twenty. तो यही इलेक्ट्रॉनों की संख्या है जो कि 300 मिली एम्पियर के करंट का फ्लो अगर एक लैंप में एक मिनट के लिए होता है तो इतने इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं।